भाजपा को लगा 440 वोल्ट का झटका, पाँच बार के बीजेपी विधायक ने दिया इस्तीफा, भाजपा में मचा हड़कंप, मोदी शाह के उड़े होश। बता दें, भाजपा में इन दिनों इस्तीफों की झड़ी लगी हुई है। भाजपा के एक एक करके कई नेता और मंत्री अपने पद से इस्तीफा दे रहे हैं, जिससे भाजपा को झटके पे झटका लगता हुआ दिखाई दे रहा है। आने वाले 2024 के चुनाव में भाजपा को मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। बता दें, भारतीय जनता पार्टी भाजपा से नाराज पाँच बार की विधायक भागीरथी देवी ने बीते दिन शुक्रवार को पार्टी के सभी पदों से इस्तीफा दे दिया है। पुनाईचक स्थित अपने आवास पर मीडिया को संबोधित करते हुए रामनगर एमएलए ने कहा कि दलित होने के कारण संगठन में मेरी बात नहीं सुनी जाती। पद्माश्री भागीरथी ने पार्टी के क्रियाकलापों से परेशान होने की बात कही। भागीरथी ने कहा कि बिहार भाजपा अध्यक्ष डॉक्टर संजय कुमार जायसवाल मेरी परेशानी से अवगत हैं, बावजूद इसके कोई कार्रवाई नहीं होती। उन्होंने राष्ट्रीय कार्य समिति और प्रदेश कार्य समिति से इस्तीफा देने की पेशकश कर दी है। हालाँकि भागीरथी ने पीएम नरेंद्र मोदी की आलोचना करते हुए कहा कि पार्टी में सम्मान नाम की कोई चीज नहीं है। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने कहा कि विधायक भागीरथी देवी प्रदेश स्तरीय समर्पित और सम्मानित नेता हैं। उनकी जिला संगठन से थोड़ी नाराजगी है, उनसे बात हुई है, उनकी नाराजगी दूर कर ली जाएगी। भाजपा उनका सदैव सम्मान करती है। उन्होंने कहा कि मेरे अपने जिले बगहा के संगठन में भी हमारी कोई पूछ नहीं रही है। दो लोग मिलकर पूरे जिले को चला रहे हैं। उन्होंने बिना नाम लिए पार्टी के नेताओं पर आरोप लगाया है कि मुझे दलित समझकर हमेशा नजरअंदाज किया जाता है। चुनाव में भी हमारे साथ दुर्व्यवहार किया जाता है। मैं भाजपा को वोट दिलाने के प्रयास में रहती हूँ और वे लोग कांग्रेस के चक्कर में रहते हैं, जबकि मेरी ईमानदारी और सेवा के बदौलत जनता मुझे पांचवी बार विधानसभा में भेजा है। उन्होंने आरोप लगाया कि जब से बगहा जिला हुआ है तब से पार्टी से मुझे छांट दिया जा रहा है। वहीं मीडिया से बात करते हुए भागीरथी देवी ने कहा कि बगहा में भाजपा के संगठन को केवल दो लोग ही चला रहे हैं। यहां कांग्रेस को मदद पहुंचाने वाले नेताओं की पूछ है। मुझे दलित समझकर परेशान किया जाता है। उन्होंने कहा कि मेरी परेशानी प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष संजय जायसवाल जानते हैं, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं होती है। उन्होंने कहा कि पार्टी में सम्मान नहीं मिल रहा है तो मैं क्यों पद पर बनी रहूँ। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय कार्य समिति और प्रदेश कार्य समिति से इस्तीफा दे रही हूं।